ipad आजकल बहुत डिमांड में है और पूरे विश्व में इसका stock खत्म हो चुका है। आप किसी भी शॉप पर जाइए और पूछिए कि आपके पास ipad है, तो आगे से शॉपकीपर ये जवाब देता है, सर नहीं, अभी मेरे पास कोई stock नहीं है ipad का। तो इस stock आउट होने के पीछे कौन से बड़े कारण हैं दोस्तों? तो आज इसी के बारे में बात करेंगे कि ipad जो है क्यों stock आउट हो चुका है और इसकी क्यों डिमांड बढ़ चुकी है। तो सबसे बड़े दो कारण हैं। नंबर वन है study at home, number two work at home. जितने भी बच्चे हैं हमारे देश में वो स्कूल नहीं जा पा रहे क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से उनको रिस्ट्रिक्ट किया गया है कि आप स्कूल नहीं आ सकते। और स्कूल्स भी अपने टीचर्स की सैलरी के लिए बच्चों को ऑनलाइन पढ़ाने के लिए मजबूर हैं क्योंकि उनको सैलरी भी देनी है टीचर्स को, इसलिए बच्चों को पढ़ाना भी ज़रूरी है। और टीचर्स जो हैं अपने बच्चों को स्टडी मटेरियल उनके व्हाट्सएप पे सेंड कर रहे हैं। बच्चों के पास कोई पर्सनल अपना मोबाइल तो होता नहीं है, तो वो पेरेंट्स के व्हाट्सएप पर सेंड कर रहे हैं और जूम एप्लीकेशन पे उनसे मीटिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से पेरेंट्स को ये प्रॉब्लम आ रही है कि जैसे ही उनके फ़ोन पे मटेरियल आता है तो उनको वो अपना फ़ोन बच्चों को देना पड़ता है और बच्चे ले लेके बैठ जाते हैं, दो दो तीन तीन घंटे उनका फ़ोन बिजी रहता है, जिसकी वजह से पेरेंट्स अपना पर्सनल काम नहीं कर पा रहे और मजबूरी में पेरेंट्स को उनको एक नया फ़ोन या एक ipad लेके देना पड़ रहा है। तो मार्केट में इतने ज़्यादा ipad तो पहले नहीं थे क्योंकि इतनी ज़्यादा डिमांड नहीं थी। तो आजकल पेरेंट्स सोच रहे हैं कि एक मोबाइल से बढ़िया मैं इनको एक ipad खरीद देता हूं जिसमें जो है ये बड़ी स्क्रीन रहेगी, जिसमें पढ़ भी सकेंगे और अपना कोई स्टडी मटेरियल इन्होंने ढूंढना है तो वो भी इसमें वो ढूंढ सकेंगे। अब बात करते हैं वर्क फ्रॉम होम पर। बहुत सारे लोगों के पास laptop भी है पर आजकल लोग ipad को प्रेफरेंस दे रहे हैं। इसका रीज़न क्या है? क्योंकि ipad जो होता है बहुत ही लाइट वेट होता है और इसका बैटरी बैकअप जो होता है laptop से कहीं ज़्यादा होता है। तकरीबन आपको सभी ipad पर 10 घंटे का बैटरी बैकअप मिलता है और ये उठाना भी बड़ा इजी है, कहीं भी छोटे पॉकेट में डाल लो, मतलब छोटा आपके पास बैग है तो आप उसमें डाल सकते हैं और आराम से कहीं भी इसको ले जा सकते हैं। जितने भी लोग ट्रैवलिंग में रहते हैं वो ipad यूज़ करना ज़्यादा पसंद करते हैं। और आजकल एक एप्लीकेशन है जूम, जिस पे जो है मीटिंग्स होती हैं, तो ये एप्लीकेशन इस पे अवेलेबल है। तो आप कहीं पर भी हो, चाहे आप ट्रेन में हो, चाहे आप आ, किसी गाड़ी में हो, तो आप अपनी मीटिंग अटेंड कर सकते हैं। तो इसमें एक्सेल का काम भी हो जाता है, वर्ड का काम भी हो जाता है और नेट ब्राउजिंग भी अच्छी होती है, स्पीड भी अच्छी होती है। इसलिए जितने लोग वर्क फ्रॉम होम कर रहे हैं तो वो भी आज की डेट में ipad खरीदना चाहते हैं, जिसकी वजह से ipad के stock पर बहुत ज़्यादा डिमांड बढ़ गई, जिसकी वजह से इसका stock पूरी मार्केट से गायब हो चुका है। और इतनी ज़्यादा प्रोडक्शन भी नहीं है अभी चाइना के अंदर, क्योंकि जो है वहां पर कोरोना वायरस की वजह से बहुत सारी फैक्ट्रीज अभी भी बंद पड़ी हैं, जो और जो काम कर भी रही हैं वो भी कुछ लिमिटेड क्वांटिटी में जो है ipad बना रही हैं। अगर आप भी एक ipad खरीदना चाहते हैं तो आपको अगर राय चाहिए कि आप कौन सा ipad खरीदें तो आप मेरे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं मेरे को, तो मैं आपको ये बताऊंगा कि आपको कौन सा ipad ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि इसमें काफ़ी मॉडल आते हैं। इसमें शुरुआत हो जाती है तीस हज़ार से, ipad सेवन जनरेशन आता है तीस हज़ार का, इसके बाद आता है ipad mini five पैंतीस हज़ार का, इसके बाद आता है ipad एयर पैंतालीस हजार का। और अगर आप एक टॉप एंड बढ़िया ipad लेना चाहते हैं जिसकी स्पीड बहुत हो, परफॉर्मेंस बहुत अच्छी हो, तो वो आता है ipad प्रो। तकरीबन 71,900 से इसका प्राइस स्टार्ट हो जाता है। इसमें दो तरह के ipad आते हैं, एक आता है वाईफाई, दूसरा आता है सेलुलर। अगर आप इस पे वीडियो चाहते हैं तो मेरे को कमेंट सेक्शन में बताइए कि मेरे को ipad पर वीडियो चाहिए, तो मैं इसमें बहुत ही डिटेल में आपको वीडियो बना के दूंगा। तो ये छोटी सी वीडियो थी दोस्तों, मैं अभी काम पे जाने वाला था, मैंने सोचा कि आपके लिए एक छोटी सी वीडियो बनाई जाए, थोड़ा छोटा सा मतलब कि आपको एक ओवरव्यू दिया जाए कि ipad क्यों सेल हो रहा है इतना ज़्यादा और क्या इसके यूजेस हैं। तो अगर आप इसके बारे में और डिटेल में जानना चाहते हैं तो मेरे को उस कमेंट सेक्शन में बताइए, मैं आपके लिए एक नई वीडियो बनाऊंगा जिसमें जो है आपको पूरी डिटेल दूंगा कि कौन-कौन से ipad आते हैं, इस पर क्या-क्या फ़ायदे हैं। तो थैंक यू वेरी मच दोस्तों, और मेरे भी काम पे जाने का टाइम हो चुका है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए take care, bye bye, stay home, stay safe.